बात करेंगे नीलेट्स का ओ लेवल एग्ज़ाम का, जिसका ऑनलाइन REGISTRATION APPLICATION FORM कैसे भरें और कैसे करना वो मैं आपको बताने वाला हूँ। ये guidelines and instruction for submission of online registration application O R F. इसमें अगर कोई बंदा एक्रेडिटेड इंस्टीट्यूट के थ्रू कर रहा है तो या तो वो टेन प्लस टू होना चाहिए या तो डिप्लोमा होना चाहिए गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज से, मिनिमम एक साल का ड्यूरेशन होना चाहिए उस कोर्स का। अ, दूसरा है ए लेवल अभी छोड़ रहने देते हैं। फिर डायरेक्ट एप्लीकेंट जो ओ लेवल अप्लाई करना चाहते हैं या तो उनके पास टेन प्लस टू होना चाहिए या डिप्लोमा गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज से एक साल का ड्यूरेशन होना चाहिए पढ़ाई का, या after ten plus two, after ten, दसवीं के बाद आई टी आई सर्टिफिकेट एक साल का होना चाहिए आफ्टर क्लास टेन। अगर कोई ग्रेजुएट है, यानी graduate from recognised university institute is eligible to register at O level without any experience. अगर कोई ग्रेजुएट है तो बिना कोई एक्सपीरियंस के अप्लाई कर सकता है। लेवल ओ ग्रेजुएट ये रहने देते हैं। अब आते हैं पर्सनल एक्टिव ईमेल आईडी डालिए एप्लीकेंट्स का, not for the institute. Personal active mobile number आपका होना चाहिए। उसके बाद क्लियरली स्कैन फोटोग्राफ होना चाहिए ये साइज़ में, सिग्नेचर इंप्रेशन होना चाहिए, लेफ्ट हैंड का इंप्रेशन होना चाहिए। फ्रेश एप्लीकेंट्स के लिए applicant is not registered with the NIELITS for any course. For direct applicant, जो डायरेक्ट अप्लाई करना चाहता है, एप्लीकेंट्स का opt online mode by registering himself और by any level of courses O A B कोई भी अप्लाई किया डायरेक्ट इस पोर्टल के through student NIELITS dot government dot registration. Registration form fill up होने के बाद ही can submit verify his details, finally submit the application form. एक बार आप चेक लीजिए फॉर्म को, फिर फॉर्म फाइनली सबमिट कर दीजिए। अम, उसके बाद फ़ी पेमेंट जाएंगे तो पाँच सौ रुपये इसका लगेगा, पाँच सौ प्लस नब्बे सी का, ओ ए ओ लेवल का पाँच सौ रुपये। आप कॉमन सर्विस सेंटर से भी भर सकते हो, पेमेंट करवा सकते हो, अतिरिक्त इतना लगेगा। अ, उसके बाद candidate details verification, course number O level डालिए, REGISTRATION नंबर, आपका ईमेल आईडी, REGISTRATION करने के बाद ये सब आ जाएगा, फिलअप कीजिए। Basic email ID, mobile number चाहिए, यूजर क्रिएशन, अपने आईडी को प्रोफाइल को अपडेट कीजिए, मोबाइल नंबर डालिए, फिर photo, signature, left hand impression, address details, फिर पर्सनल डिटेल्स, लॉक योर प्रोफाइल, फिर login register entrance, login register entrance complete. Thank you very much. कोई डाउट है पूछिए।